TECHNICAL GYAN। दोस्तों, आज NPCIL का रिज़ल्ट देर रात कल आ गया था, जिसका रिजल्ट एग्ज़ाम हुआ था कल सुबह स्टेज वन के लिए। और स्टेज वन का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका रिज़ल्ट अभी आ गया था दस से ग्यारह बजे सुबह। उसके बाद में जो सेकेंडरी सेकेंड एग्ज़ाम हुआ था, जो कि एडवांस टेस्ट था, जो कि हमारा एडवांस टेस्ट जो कि हमारा ट्रेड से रिलेटेड था, उसका एग्ज़ाम जो है वो तीन से पाँच के बीच में हुआ था। तो फाइनली उसका रिज़ल्ट भी यहाँ पर आ गया है और देर रात इसका रिज़ल्ट आया है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ कि किन किन पोस्ट का जो है रिज़ल्ट आ गया है। तो फिटर है, machinist, electronics instrumentation, electrician, machinist, तो यहाँ पर सभी का रिज़ल्ट आ गया है। और सीधे हम आपको ले चलते हैं वहाँ पर जहाँ पर कैंडिडेट्स को जो है क्वालिफाई किया है, जिनके नाम आए हैं। तो ये जो यहाँ पर थर्टी कैंडिडेट्स यहाँ पर जो है वो क्वालिफाई किए हैं, थर्टी कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया है। और जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पर, मैं आपको बता दूँ कि फर्स्ट फर्स्ट जो रिजल्ट आया था फर्स्ट स्टेज का, उसमें फोर्टी फोर कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया था। उसके बाद में जो सेकेंडरी स्टेज है उसमें थर्टी कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया है। तो सीधे हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर जो है, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर ये जो वैकेंसी है वो दो हज़ार अठारह में नवंबर में आई थी, अक्टूबर से नवंबर में। और उसके बाद में फाइनली उसका जो है कल एग्ज़ाम होकर रिज़ल्ट आया है। और आज की तारीख में, जो कि उन्नीस तारीख है, उन्नीस फरवरी है आज, आज की तारीख में उसका स्किल टेस्ट भी होने वाला है। तो सीधे सीधे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर मैं फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाया था, क्योंकि उस समय जो है थोड़ा मुझे इन्फॉर्मेशन का जो है अभाव था, जानकारी का अभाव था, इसकी वजह से मैं क्वालिफाई नहीं, सॉरी जो है अप्लाई नहीं कर पाया था। तो यहाँ पर जो मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं उन्होंने इसको अप्लाई किया था, फाइनली उनका एग्ज़ाम जो है वो देने गए थे, उनका रिज़ल्ट भी आ गया। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर वीरेंद्र कुमार, <clears throat> सॉरी, ये मेरा फ्रेंड है, इसने क्वालिफाई किया है फाइनल में स्किल टेस्ट के लिए। और एक ये सोनू, इन्होंने भी क्वालिफाई किया है स्किल टेस्ट के लिए। तो उसके बाद में जो फाइनल रिज़ल्ट है वो हो सकता है थोड़ा देर में आए, बट स्किल टेस्ट उनका आज हो जाएगा और उसके बाद में उनका फाइनल रिज़ल्ट भी दे दिया जाएगा। तो जितने भी कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया है उसके लिए कॉन्ग्रेचुलेसन। और आ, जो स्किल टेस्ट है उसको बढ़िया से कीजिए। और जो जो पूछा जाता है बैडली, जैसे कि रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालना या फिर ये तो बहुत कॉमन चीज़ें होती हैं, तो इन चीज़ों को ज़्यादा थोड़ा रिवाइज करके और स्किल टेस्ट के लिए जाएँ। तो सभी कैंडिडेट्स को मैं कहना चाहूँगा बहुत बहुत बधाई जो भी सिलेक्ट हुए हैं, और उम्मीद करता हूँ फाइनल सिलेक्शन में भी उनका नाम आएगा। तो thank you watching this video. और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर मेरे फ्रेंड्स ने क्वालिफाई किया है तो उनसे मैंने जो है पूरी इंफॉर्मेशन मांगी है कि कैसा एग्ज़ाम आया था और कैसा पैटर्न आया था, उसका कौन कौन से क्वेश्चन जो है बन पा रहे थे, कौन कौन से क्वेश्चन इसमें आए थे, मॉडरेट लेवल का एग्ज़ाम था, इजी था या हार्ड था। तो मैं आपको उसके लिए एक वीडियो बनाऊंगा और उस वीडियो में दिखाऊंगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस यहाँ पर जो है NPCIL Narora द्वारा दिए गए थे स्टेज वन के लिए और स्टेज टू के लिए। तो देखते रहिए AMAN TECHNICAL GYAN। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you for watching this video.